नमस्कार, आप देख रहे हैं Final Post पुरुषोत्तम के साथ। पूरे बिहार की राजनीति कुशवाहा वोटरों के इर्द गिर्द घूम रही है। कहां जाएंगे Upendra Kushwaha, क्या कुछ करेंगे, जो बिहार के कुशवाहा वोटर्स हैं वो क्या कुछ करेंगे, आज इन्हीं चीजों पर हम चर्चा करने जा रहे हैं। और चर्चा करने के लिए हमारे एडिटर इन चीफ आ रहे हैं, उन्हीं से हम चर्चा करेंगे। आज जो बिहार की स्थिति है और कुशवाहा समाज को लेकर के जो अटकलें लगाई जा रही हैं उस पे विस्तृत जानकारी हमारे एडिटर इन चीफ आपको देंगे। स्वागत है सर आपका।
धन्यवाद।
पूरे बिहार में अभी जो है स्थिति बन गई है, सिर्फ और सिर्फ तमाम जो न्यूज चैनल हैं और तमाम Political Analysis हैं उनका ध्यान Upendra Kushwaha, कुशवाहा समाज के ऊपर है। तो आपकी क्या राय है, आपको क्या लगता है कि Upendra Kushwaha का अब क्या होगा?
देखिए पुरुषोत्तम, <clears throat> आपको पहले भी याद होगा हम लोगों ने चर्चा की थी, भारतीय जनता पार्टी के सामने अगर जिन लोगों ने भी बार्गेन करने की कोशिश की, BJP ने उनका सत्यानाश कर दिया, हो गया, आप देखिए क्षेत्रीय दलों की स्थिति, पूरे हिंदुस्तान की राजनीति में आप देख लीजिए कि भारतीय जनता पार्टी ने जिन जिन स्थानीय क्षत्रपों के साथ अपने हाथ मिलाए, उन सबों का खात्मा धीरे धीरे हो गया, खत्म कर दिया।
कर दिया, पतन हो गया, पतन हो गया। जी जी हो गया,
एक ही व्यक्ति बचा हुआ है जो है हमारे नीतीश कुमार जी। क्योंकि भारतीय जनता पार्टी का कोई सेटिंग बिहार की राजनीति में बैठता नहीं है। नीतीश कुमार इनके सारे सेटिंग को धत्ता बत्ता करके और अपनी रोटी सेक लेते हैं। ये बहुत बड़ी बात है। आप ये समझिए कि भारतीय जनता पार्टी जो पूरे हिंदुस्तान की सबसे बड़ी पार्टी है आज की तारीख में,
उसको भी घुटना टेकना पड़ता है
और उसको भी घुटना अगर टेकना पड़ता है किसी एक व्यक्ति, किसी एक छत्रप के आगे, है ना, तो नीतीश कुमार हैं बिहार के छत्रप, क्षेत्रीय दलों के छत्रप।
व्यक्ति के आगे। हम्म
आप देख लीजिए शिवसेना की क्या स्थिति हो गई आज की तारीख में।
हम्म
शिवसेना जिसके नाम पे मुंबई की सरकार चलती थी, बाला साहब ठाकरे जिन्होंने शिवसेना की स्थापना की, उनको सरकार कहा जाता था।
जी।
कोई मुख्यमंत्री हो, कोई प्रधानमंत्री हो, कोई फर्क नहीं पड़ता है, वही होगा जो ठाकरे चाहेंगे। आज क्या स्थिति कर दिया, टुकड़ों टुकड़ों में भी विभक्त कर दिया।
टुकड़ों में बांट दिया, हम्म
आप ये देखिए, मुफ्ती मोहम्मद सईद के साथ इन लोगों ने जम्मू कश्मीर में सरकार बनाई थी।
हाँ, गठबंधन की सरकार खत्म कर दिया उनको भी।
आज कहाँ है मुफ्ती की स्थिति, खत्म कर दिया।
हाँ।
साउथ में भी जिन लोगों के साथ भारतीय जनता पार्टी के गठबंधन रहे, उनकी क्या स्थिति हो गई।
हम्म
हालांकि मैं आपको बताऊं कि राष्ट्र के विकास के लिए, राष्ट्र के विकास के लिए ये बड़ा आवश्यक होता है कि दो ही दल रहे, एक पक्ष रहे, एक विपक्ष रहे, है ना, इससे राष्ट्र की प्रगति होती है।
हम्म विपक्ष रहे। हम्म हम्म
तो क्षेत्रीय दल जो है वो नुकसानदेह तो होते हैं, लेकिन अब जो पॉलिटिकल धरातल जो बना हुआ है, राजनीतिक पृष्ठभूमि जो बनी हुई है, उसमें आप क्षेत्रीय दलों को ओवरलुक करके राजनीति हिंदुस्तान में नहीं कर सकते हैं।
हम्म। हम्म।
हालांकि कांग्रेस ने भी कई बार किया, BJP ने भी किया, लेकिन सबको साथ लेके चले।
हम्म। हम्म। हम्म।
<clears throat> अब आइए हम लोग बिहार की चर्चा कर रहे थे कुशवाहा मतों की।
हम्म। हम्म।
भारतीय जनता पार्टी के प्रधानमंत्री ने भी कुशवाहा जी के पक्ष में प्रचार किया, अमित शाह जी ने भी कुशवाहा जी के पक्ष में प्रचार किया, जेपी नड्डा ने भी कुशवाहा जी के पक्ष में प्रचार किया और भारतीय जनता पार्टी के जितने स्टार प्रचारक थे सब लोगों ने Upendra Kushwaha के पक्ष में प्रचार किया।
हम्म। हम्म, किया। गृह मंत्री। हम्म। हम्म। सब लोग हैं। हम्म।
फिर भी होता नहीं है, हाथी का दांत खाने का अलग और दिखाने का अलग,
दिखाने का अलग, वो साबित होते अब नजर आ रहा है।
वो साबित होते नजर आ रहा है।
हाँ।
विनोद तावड़े जी ने rajyasabha और विधान परिषद दोनों के लिए कमिटमेंट किया था उपेंद्र कुशवाहा से।
हम्म। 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 हम्म, किया था। हम्म।
आज न rajyasabha मिला और न विधान परिषद मिला।
हम्म।
विधान परिषद में नीतीश जी ने क्या किया, नीतीश जी ने देखा कि कुशवाहा आंख दिखा रहा है, तो कहा कि कुशवाहा को किससे काटो, तो कुशवाहा को कुशवाहा से काटो।
हम्म। अच्छा।
तो Upendra Kushwaha की जगह पे भगवान सिंह कुशवाहा को खड़ा कर दिया।
भगवान सिंह कुशवाहा को खड़ा कर दिया।
देखिए, आपको ये समझिए, बिसात बिछी हुई है, ये राजनीति की बिसात बिछी हुई है।
अच्छा।
और बिहार की राजनीति में जातिगत जो समीकरण है, उस समीकरण को अगर आप नहीं साध पाएंगे तो राजनीति नहीं कर पाएंगे।
हम्म। आखिर Upendra Kushwaha को न जदयू तवज्जो दे रही है न भाजपा तवज्जो दे रही है, कारण क्या है? कंधा से कंधा मिलाकर लेके चलने में क्या दिक्कत है?
देखिए, एक बात आप समझ लीजिए, आपको क्या लगता है कि राष्ट्रीय जनता दल कोई बहुत तवज्जो दे देगी?
जी।
आज चर्चा आ रही थी, आज चर्चा हो रही थी पटना के राजनीतिक गलियारों में, आज इन चीज़ों की चर्चा थी कि Upendra Kushwaha को खुला ऑफर RJD के तरफ से भी है कि आप हमारी तरफ आ जाइए, है ना।
हम्म। हम्म, क्या ही है। हम्म। हम्म।
तो क्या लगता है कि Upendra Kushwaha को मुख्यमंत्री बना देंगे?
नहीं नहीं, ऐसा तो नहीं होगा। मुख्यमंत्री तो तेजस्वी हो।
देखिए, एक बात आप समझ लीजिए, क्या है, राजद का मुख्यमंत्री तय है,
जी। हम्म। हम्म।
जदयू का मुख्यमंत्री तय है, भारतीय जनता पार्टी की सरकार बनेगी, कौन मुख्यमंत्री होगा ये कहना मुश्किल है, लेकिन भारतीय जनता पार्टी के साथ जो बहुत मजबूती के साथ और अपने 100% परफॉर्मेंस के साथ है वह Chirag Paswan.
हम्म। हम्म, hundred percent strike rate है।
100% strike rate, पांच सीट पांचों जीता, ये परफॉर्मेंस किसी दूसरे का नहीं है और पूरे हिंदुस्तान में नहीं है,
हम्म। हम्म, कोई किसी भी घटक दल का ऐसा हाँ नहीं, नहीं है।
किसी भी घटक दल के साथ ऐसा नहीं है कि जितने सीटों पर लड़ा सब पे जीता है ना।
हाँ।
जनता दल यूनाइटेड में कोई वैकेंसी नहीं, चिराग पासवान के यहाँ कोई वैकेंसी नहीं, वैकेंसी नहीं।
वैकेंसी नहीं है।
आखिर कुशवाहा जाएंगे कहाँ, किधर जाएंगे?
हम्म। हम्म।
अपनी राजनीतिक बिसात इनकी इस कदर नहीं रही। देखिए, एक वक्त था कि कुशवाहा सबसे कद्दावर नेता बिहार के हुआ करते थे, लेकिन आज जो स्थिति बनी, आप ये समझिए, उन्हीं के समाज ने ना, कई वीडियोज वायरल हुए थे कि उन्हीं के समाज ने भी जो चुनाव जो लड़ रहे थे काराकाट से, वहाँ लोगों ने कहा कि आप कुशवाहा हैं, आए हैं, बैठिए, नाश्ता कीजिए, चाय पीजिए, लेकिन वोट आपको नहीं देंगे।
हम्म। वोट नहीं देंगे, नहीं देंगे।
तो जाति की राजनीति करने वाले जो छत्रप हैं उनको भी एक बात समझना चाहिए।
हम्म। हम्म।
क्या समझना चाहिए कि जब हम अपने जात बिरादर की राजनीति कर रहे हैं तो हमारे इलाके में जितने भी लोग हैं उनसे समय समय पर एक अंतराल पे हम मिलते जुलते रहें।
हम्म। मिलते जुलते।
पाँच साल में एक बार जाइएगा तो जात के सबसे बड़े ठेकेदार आप ही हैं।
हम्म।
आज की तारीख में राजनीतिक महत्वाकांक्षा इतनी बढ़ गई है कि कुशवाहा समाज में एक हजार नेता पैदा हो गए, सब अपना अपना राजनीतिक बिसात बैठा रहा है।
हम्म। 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 हम्म।
अब कुशवाहा वोटों में बहुत बिखराव हो गया, बहुत ज़्यादा।
अच्छा।
हम आपको बता रहे हैं कि अभी जो कुशवाहा वोट की स्थिति है, आप ये देख लीजिएगा, जिस तरह से कहावत है ना, धोबी का गधा ना घर का ना घाट का, तो ये जो दो चार ब्रोकर हैं अपने जात के, जिसमें आप Upendra Kushwaha का नाम लिख लीजिए, जिसमें आप दो चार और कुशवाहा नेताओं का नाम लिख लीजिए, उमेश कुशवाहा जदयू हैं, संतोष कुशवाहा, भगवान कुशवाहा, बहुत सारे लोग हैं, बहुत सारे लोग हैं।
हम्म। उमेश कुशवाहा जदयू में है, भगवान सिंह कुशवाहा, हाँ हाँ बहुत सारे हैं।
तो आप ये मान लीजिए कि कुशवाहा वोटों में इतना ज़्यादा बिखराव हो जाएगा, है ना, उंगली में कोई ताकत होती है, मुट्ठी में दम है ना, ये मुट्ठी बिखर जाएगी और वो बिखरने की कगार पे आ गया है।
नहीं, मुट्ठी में दम, हाँ। हम्म।
आज अगर कुशवाहा समाज ये चाहता है कि उनकी जो हिस्सेदारी बननी चाहिए वो उनको मिले, तो इसके लिए उनको एकजुट होकर रहने की जरूरत है।
हम्म। आवश्यकता।
लेकिन, लेकिन अब आप ये समझ लीजिए, पूरे बिहार की राजनीति में आप देखेंगे तो कुशवाहा समाज को सबसे ज़्यादा अपने साथ लेके चलने वाला कोई व्यक्ति था तो था नीतीश कुमार।
नीतीश कुमार, लव कुश समीकरण।
लव कुश समीकरण।
जी।
इस बार चूंकि भारतीय जनता पार्टी और जदयू दोनों ने कुशवाहा मतों को उस तरीके से प्रेजेंट रिप्रेजेंटेशन नहीं दिया है ना, तो एनडीए से कुशवाहा मत गायब हो गया और सीधे महागठबंधन की तरफ चला गया।
हम्म। गायब हो गया, छोटा हाँ। हम्म।
तो आज जो स्थिति बच बन रही है वो ये बन रही है कि एनडीए भी कुशवाहा वोट को साधना चाहता है, है ना, लेकिन एनडीए क्या करना चाहता है, एनडीए ने इनको Upendra Kushwaha को छांट के,
हम्म। हम्म। उनको साइड करके।
Upendra Kushwaha, Upendra Kushwaha को कुछ देना होता तो ऐसा थोड़े है कि भगवान सिंह कुशवाहा की जगह पे आ, वो माधव आनंद जो है, वो माधव आनंद को एमएलसी नहीं बना दिया था, ठीक है, ये कयास, ये कयास तो लगाए जा रहे थे, लगाए जा रहे थे।
हम्म। हम्म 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 बना दिया जाता। हाँ, लगाया जा रहा था। हाँ।
<clears throat> तो Upendra Kushwaha के कद को कम करना है, चूंकि Upendra Kushwaha ने भी कि हम कुशवाहा के बड़े नेता हैं और इसको लेके BJP के साथ बहुत बार्गेनिंग की थी, है ना, तो BJP क्या वो धीरे धीरे पत्ता काट देता है, तो Upendra Kushwaha का पत्ता काट दिया।
हम्म। अच्छा। हम्म।
और जो स्थिति आज की तारीख में दिख रही है, आप ये मान लीजिए कि कहीं Upendra Kushwaha के पूरी राजनीति का डेथ ना हो जाए।
हम्म।
Upendra Kushwaha का जो स्थान है वो किसी दूसरे कुशवाहा नेता, कोई दूसरा कुशवाहा नेता जो है वो न ले ले, ऐसी स्थिति भी बन सकती है। तो तीनों दल के लोग जो हैं, राष्ट्रीय जनता दल भी अपने चाक में लगा हुआ है, मैंने इंडिया गठबंधन, भारतीय जनता पार्टी भी लगा हुआ है और जनता दल यूनाइटेड भी लगा हुआ है। जनता दल यूनाइटेड के साथ क्या है कि जनता दल यूनाइटेड कोयरी कुर्मी कुशवाहा, ये जो वोट थी, इन वोट, ये वोट उनका आधार बैंक था और दोनों को समाज को मिला दीजिए तो हमको लगता है कि ग्यारह बारह परसेंट वोट भी इन लोगों का दोनों को मिलाने के बाद हाँ बन जा, बन जाता था।
मिला बन जाता है।
तो ये कुशवाहा मतों की स्थिति है।
तो जदयू ने तो अपना पाला फेंक दिया, सेट कर लिया सब कुछ, भगवान सिंह कुशवाहा को उतार दिया कि देखिए भैया कुशवाहा समाज के लोग, हम आपके नेता को ले आए, एमएलसी का सीट दे दिए। अब रही बात भाजपा की, दो rajyasabha के सीट खाली हो रहे हैं, एक विवेक ठाकुर का दो साल का कार्यकाल है, कहा जा रहा है कि दो साल का लॉलीपॉप Upendra Kushwaha लेंगे नहीं, और Misa Bharti वाला जो सीट है चार साल का जो उसका कार्यकाल है वो जदयू के खाते में जा रहा है, तो जदयू तो Upendra Kushwaha को देगी नहीं। तो ऐसे स्थिति में बताइए कि Upendra Kushwaha क्या करेंगे?
देखिए, Upendra Kushwaha को विवेक ठाकुर वाला लॉलीपॉप दिए जा सक, दिया जा सकता है, ठीक है, हाँ।
अच्छा, हाँ,
और उपेंद्र जी इसके लिए तैयार हो या नहीं हो, लेकिन अगर मेरी बात उपेंद्र जी तक पहुंच रही है तो मेरा सजेशन ये होगा कि दो साल के लिए ही सही rajyasabha में जाइए और आपका जो खोया हुआ जमीन है उस जमीन को तलाशिए इन दो वर्षों में, है ना, और नहीं तो आपकी राजनीति समाप्त हो जाएगी।
हम्म, हम्म, हम्म। अच्छा, ऐसे लोगों की चर्चा हो रही है, लोग जो है सब लोग कह रहे हैं कि Upendra Kushwaha को बड़ा डिसीजन लेना चाहिए, अपने समाज के साथ खड़े हो जाना चाहिए, ये दो साल चार साल का लॉलीपॉप नहीं लेना चाहिए। तो ऐसी स्थिति में Upendra Kushwaha अगर एनडीए से अलग होते हैं तो क्या होगा?
देखिए, एनडीए, मैंने आपको बताया ना कि एनडीए से अगर Upendra Kushwaha अलग होते हैं तो कुशवाहा मतों में इतना बिखराव है, है ना, जिसको समेट नहीं पाएंगे उपेंद्र, नहीं आएगा, है ना।
कलेक्टिव रिजल्ट नहीं आएगा, हाँ,
और Upendra Kushwaha की स्थिति भी हो जाएगी, है ना, ये ताश के पत्ते की तरह बिखर के रह जाएंगे, कुछ नहीं कहीं के नहीं, घर के ना घाट के।
कहीं के नहीं रहेंगे, ना घर के ना घाट के। तो Upendra Kushwaha का आने वाले समय में आपको क्या लगता है bihar poltics में जो पकड़ होनी चाहिए वो अब धीरे धीरे?
देखिए, राजनीति में भाग्य का बड़ा <laughs> माने महत्व होता है, और मुझे लगता है कि Upendra Kushwaha का जो भाग्य है, है ना, वो अभी भाग्य डाउनवर्ड जा रहा है, इसलिए लपक के कुछ पकड़ लेना चाहिए, है ना।
अच्छा, दो दो ही साल के सही।
हाँ, तो जितने दिन के लिए भी मिले लेकिन लपक के धर लीजिए, नहीं धरिएगा स्वाहा हो जाइएगा, कोई नहीं पूछेगा,
अढ़ाई सौ रैली करने के बाद तेजस्वी यादव तीन सीट लाते हैं, तो Upendra Kushwaha से तो अढ़ाई तीन सौ रैली अब हो, नहीं होगा, सवाल ही पैदा नहीं होता है, तो ऐसे में डैमेज हो जाएंगे।
नहीं होगा, सवाल नहीं पता होता, नहीं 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 हो सकता। देखिए, एक बात आपको बताएं, तेजस्वी का भविष्य है, चिराग का भविष्य है, जो सेकंड जनरेशन है, सेकंड जनरेशन में जो लोग दिख रहे हैं उसमें दो ही नेता पूरे बिहार में दिख रहे हैं, एक एक तेजस्वी और एक चिराग।
हाँ हाँ, हम्म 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 तेजस्वी चिराग, हम्म
चिराग को मोदी का साथ है, तेजस्वी को राहुल राहुल गांधी का साथ है, है ना। ये आने वाले समय में क्या गुल खिलाएंगे, तो ये Upendra Kushwaha को भी तय कर लेना होगा कि हम अपना सहयोग, अपना समर्थन कहाँ रखें। लेकिन मुझे ये लगता है कि अगर Upendra Kushwaha को राष्ट्रीय जनता दल में कोई अच्छी जगह मिल जाए तो वो भी उनके लिए हितकर हो सकता है।
हम्म आने वाले विधानसभा चुनाव के लिए।
आने वाले विधानसभा चुनाव।
चलिए सर, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। तो आप देख रहे थे कि Upendra Kushwaha को लेकर के जो तमाम तरह के जो सियासी अटकल चल रहे हैं, अटकलें लगाई जा रही हैं, उसमें Upendra Kushwaha कहाँ फिट बैठ रहे हैं, इसकी जानकारी हमने आपको दे दी। अब Upendra Kushwaha के साथ आने वाले चार पांच दिनों में क्या कुछ होता है उस पर भी हम एक शानदार एनालिसिस लेकर के आपके सामने आएंगे। तब तक बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए हमारे चैनल को, लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, शेयर कीजिए और कमेंट में अपनी राय जरूर रखिएगा। बहुत बहुत धन्यवाद।